तो चलो प्यारे बच्चों, ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है और बच्चों को इस क्वेश्चन में दिक्कत आता है। वो एक्चुअली हमें इससे कोई रॉक है उसका एज कैलकुलेशन के लिए प्रॉब्लम आता है बच्चों के लिए। तो किसी रॉक का एज कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो how to calculate the age of rock, ठीक है ना। यहाँ से तुम देखोगे आइसोटोप्स है एक्स और वाई, जिसका हाफ लाइफ जो है 1.4 दिया हुआ है। कोई आइसोटोप्स है half life 1.4 point four into ten की पावर नाइन यहाँ से है, ठीक है। और in which it is stable, a sample of the rock from a cave found to X Y one one point seven ratio, मतलब बहुत लंबे टाइम बाद जो है, ठीक है, एक isotopes X of half life इतना है एंड डी के टू वाई, जो एक्स है वो टूट के वाई बनाया, तो बहुत लंबे टाइम बाद एक्स वाई की रेशियो दिया हुआ है। तो ये कहते हैं रॉक का एज कितना होगा। तो समझने की कोशिश करना, जब समय ज़ीरो था, ठीक है, तो जब समय ज़ीरो था तो Radioactivity X था ये, और एक्स की जो न्यूक्लियाई थी जिसमें न्यूक्लियाई सैंपल रही होगी उसको मैं एन नॉट मान लेता हूँ, और इधर मैं यहाँ पे वाई मान लेता हूँ। तो वाई कितना था, ज़ीरो। जब समय ज़ीरो था तो डीके नहीं हुआ था, जब टाइम ज़ीरो था तो ये एन नॉट था और ये डीके नहीं हुआ था। तो जब टाइम टी हो चुका तो ये कुछ डीके हुआ, एक्स डीके हुआ होगा, और एक्स डीके होके कुछ एक्स डीके हुआ तो ये बच गया, ये एन डैश हो गया होगा। तो एन डैश मतलब N naught minus X N dash होगा। एन डैश जो है बचा हुआ है टी टाइम बाद, जो है टी टाइम बाद एन डैश ये है बचा हुआ, ठीक है। बात समझ में आया? मतलब इसको जीरो से एन नॉट से एन डैश होने में टाइम टी लग गया इतना, ठीक ना, समझ में आ गया कुछ। तो यही जो टी है वो एज ऑफ रॉक है, इसी की हमें कैलकुलेशन करनी है कितनी टाइम बाद ये एन डैश हुआ है। और ये जो दिया है वन रेशियो फाइव, वो टी टाइम बाद, ये जो टाइम है इसी टी टाइम बाद, टी टाइम बाद फाउंड किया गया। तो x और y की रेशियो दिया हुआ है, तो x कितना है N naught minus X T time बाद, और y x है और इसकी रेशियो वन बाई सेवन है। बात समझ में आ गया। तो अगर इसकी वन बाई सेवन है तो यहाँ से सेवन एन नॉट और माइनस सेवन एक्स और that is equal to X, तो यहाँ से seven N naught is equal to eight X, तो यहाँ से आप एन नॉट की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी यहाँ से से एन नॉट की वैल्यू आ जाएगी एट एक्स अपान सेवन। तो eight X upon seven is basically nothing, it is the N naught, ठीक है। अब एन नॉट ये है तो रिमेनिंग जो बचा हुआ है, रिमेनिंग वो कितना है टी टाइम बाद, दैट इज एन डैश है। तो एन डैश की value N naught minus D के, तो एन नॉट तो शुरू में था और एन डैश डी के मतलब eight X eight X upon seven हो गया। मतलब यहाँ से तुम कैलकुलेट करोगे तो ये आ जाएगा एक्स की वैल्यू यहाँ से मैंने गलत लिखा है, यहाँ से तुम देखोगे सेवन एन नॉट एक्स, तो एक्स की value seven N naught upon eight आ जाएगा, seven N naught upon eight आ जाएगा। तो यहाँ से यहाँ से एक बार इसको करेक्ट कर लो, तो एन नॉट माइनस एक्स की value seven N naught upon eight आ जाएगा, मतलब ये आ जाएगा N naught upon eight, that is remaining value T time बाद। तो टी टाइम बाद ये जो रेशियो तुम्हें दिखेगी एन डैश अपान एन की, एन नॉट की, वो आ जाएगी वन अपान एट, और वन अपान एट को मैं लिख सकता हूँ टू की पावर थ्री। अब मैं फार्मूला लगा दूंगा आफ्टर टी टाइम बाद वाला, ठीक है, कि N dash is equal to N naught और one by two time T और हाफ लाइफ, ठीक है। और मैं इसको अगर अप्लाई करता हूँ तो N dash upon N naught की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से one by two T time लगा होगा और ये टू, तो टी टाइम बाद इसकी वैल्यू मैं निकाल लिया हूँ, ठीक है, वन बाई टू की पावर यहाँ से थ्री और one by two small time T और हाफ लाइफ, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ टाइम टी की जो वैल्यू आई, time T capital T three आ गया, तो यहाँ से मेरे को वैल्यू मिल जाएगी T is equal to three times, इतने टाइम बाद रेशियो इतना होगा थ्री। हाफ लाइफ दिया था वन पॉइंट फोर, देखो हाफ लाइफ की वैल्यू कितना दिया था वन पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर यहाँ से नाइन, तो फोर फोर्टी टू, ठीक है, फोर्टी टू इंटू टेन की पावर नाइन, इतने ईयर्स बाद ऐसा रेशियो पॉसिबल होगा, मतलब यही एज ऑफ रॉक होगा। तो 42.9 मतलब अपना सी ऑप्शन सही होगा। आई होप कि आपको एज ऑफ रॉक कैलकुलेशन में समझ में आ गया होगा।